दोस्तों शारुक खान के बेटे आरियन खान की मुश्किले कम होने के बज़ाए बढ़ती जा रही है समीर वान खेड़े को जांच से अलग किये जाने के बाद शारुक खान को उम्मीद थी कि अब कुछ राहत मिलेगी और आगे जाकर आरियन केस से बरी भी हो सकता है मगर फिलाल तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है उल्टा आरियन के मुश्किलें दो गुनी बढ़ गई है जी हाँ, आरियन खान को पहले तो समीर वान खेड़े की जगे जांच टीम के हैड बनाए गए संजे सिंग ने तलब किया और अब दिली से पहुँचे NCB विजिलेंस के हेड ग्यानेश्वर ने भी तलब कर दिया है और इतना ही नहीं, इस बार शारुख खान की मैनेजर पूजा ददलानी को खास तोर पर बुलावा भेजा गया है जी हां, सही सुन रहे हैं आप, इस बार आरेन के साथ साथ पूजा भी फस गई है हाला तो ये हैं कि पूजे ददलानी की गिरफतारी तै हो गई है आगे कुआ और पीछे खाई वाली कंडिशन ददलानी के लिए आ गई है और ददलानी के लिए ही सेकेंड प्लोर को फिर से तयार कर लिया गया है तो क्या है पूरा अपडेट? सब कुछ आपको बताते हैं आप भी वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और कमेंट में अपनी बात अपनी रह जरूर रखें तो शारुक के बेटे आरेन को जब से जमानत मिली है तब से ही बॉलिवूड में शारुक खान के परिवार में लोग खासे खुश हैं क्योंकि उन्हें लगने लगा था कि आरेन को अब कुछ नहीं होगा मगर ये ब्रहम सिर्फ एक खटे में ही दूर हो गया जी हाँ सिर्फ एक खटे में आरेन खान पर फिर से तलवार लटकने लगी सिलसिलवा तरीके से आपको पूरा अपडेट बताते हैं तो पहले तो रविवार यानि कि 7 नमबर को NCB की नई टीम के हैट संजे सिंग ने आरेन खान को पूछ ताज के लिए बुला लिया शाम 6 बजे तक आरेन को NCB आफिस में पहुँचना था मगर आरेन पहुँचा नहीं और कहा गया कि आरेन को बुखार है हाला कि आरेन के नहीं आने की वज़े कुछ और ही थी जो हमने आपको पिछली वीडियो में बताई भी और पूरा खुलासा भी किया था कि आखिर मन्नत के अंदर हुआ क्या था आरेन की हालत कैसी हो गई थी और पूजा ददलानी ने कैसे आरेन खान को रहत दिलवाई थी मगर अब तो खुद वही पूजा ददलानी पस्तिवी दिख रही है हाला तो ये हैं कि पूजा के लिए आगे कुवा पीछे खाई वाली कंडिशन दिख रही है आरियन खान के साथ पूजा ददलानी को भी नया समझ जारी किया गया है दोनों को पूछताज के लिए बुलाया है आरियन खान को दो जगों से बुलावा आया है पहला बुलावा NCB केस में नए जाच अधिकारी संजे सिंग की तरफ से आया है और संजे सिंग आरेन खान से पूचताज करेंगे एक्सचेंज बिल्डिंग में तो वहीं दूसरा बुलावा NCB विजिलेंस जाज के हैड ग्यानेश्वर की तरफ से आया है जो की CRP कैम्प में बैठे हैं और वहीं पर पूचताज भी कर रहे हैं ग्यानेश्वर की तरफ से पूचा ददलानी को भी बुलाया गया है जी हाँ किरन गोसावी के तरफ से 25 करोट के डिमांड की जाने के मामले में लगातार नए अपडेट्स आ रहे हैं और इस पर अब ग्यानेश्वर ने पूचा ददलानी को बुला लिया है पूजा का दोनों ये तरफ से पस ना तैय है जी हाँ पूजा ददलानी दोनों तरफ से पस गई है अब अगर पूजा ददलानी ये मान लेती हैं कि उनों ने या फिर उनकी टीम की तरफ से किरन गोसावी को 50 लाख रुपए दिये गए और बाकी के करोडों रुपे देने की डील भी हुई थी तो पूजा ददलानी पर गवाहों को खरीदने या फिर केस को प्रभावित करने का चार्ज लग सकता है और तब की कंडिशन में तुरंट ही मौके पर ही पूजा ददलानी को गिरफतार कर लिया जाएगा ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि अगर पूजा ददलानी पर जाच को प्रभावित करने और खरीदने का चार्ज लगता है तो देरी नहीं होगी गिरफतारी में और दूसरी कंडिशन ये है कि अगर पूजा ददलानी पैसे देने से या फिर किरन गोसावी के साथ किसी भी तरह की डील से इंकार करती हैं तो फिर पूजा ददलानी यहां पर भी पस चाहेंगी क्योंकि तब की कंडिशन में आरेन खान का केस बेहत कमजोर हो जाएगा यानि कि तब आरेन को फिर से जेल जाने की नौबत आ सकती है आरेन की सजा भी लंबी हो सकती है अगर दोस्थ साबित होता है तो यानि कि पूजा ददलानी के लिए आगे कुवा है तो पीछे खाई वाली कंडिशन है अगर डील को मान लेती हैं तो खुद जेल जाएंगी अगर डील को नहीं मानती हैं तो आरेन खान जेल जाएगा ऐसे में मामला बेहत संगीन हो गया है पूजा ददलानी खुद बुरी तरह से फस कही हैं कि वो आप करें तो करें क्या वैसला लें तो लें क्या और बोलें तो बोलें क्या यही नहीं ग्यानेश्वर तो ये भी प्लान कर रहे हैं कि पूजा ददलानी और आरियन खान को एक साथ बिठा कर पूछताच की जाए जिससे साफ हो सके कि पूरा मामला आखिर क्या है और किरन गुसावी की साथ साथ प्रबाकर सैल जैसे प्राइवेट गवाहों को भी आमने सामने बिठा कर पूजा ददलानी से सवाल जवाब हो सकते हैं तो कुल मिलाकर शारुक खान के बेटे को बचाने की चकर में पूजा ददलानी खुद फस्ति हुई दिख रही है और पूजा को आप खुद को बचाना तक मुश्किल हो रहा है तो ऐसे में अब आपका क्या मा आप भी अपनी बात अपनी राज जरूर रखें और वीडियो को लाइक और शैर कर अपना प्यार और सपोर्ट भी जरूर दिखाएं तो शारुक खान के बेटे आरियन खान को ड्रक्स केस में करीब महिने भर जेल में रहने के बाद जमानत मिली थी और आरियन ने पहले इन सीबी के एक समन से आरियन खान केस की जाच समीरवान खेड़े से हटा कर संजे सिंग को सौपी गई हैं और दिली से मुंबई पहुचते ही संजे सिंग ने आरियन खान को बुलावा भेज दिया सुत्रों के मुताबिक दिवाली के अगले दिन यानि की 5 नवंबर को आरियन खान को समन भेजा गया और 7 नवंबर यानि की संडे के दिन पूछताच के लिए आने को कहा गया अब फ्लेक्सिबिलिटी दिखाते हुए शाम 6 बजे तक का पूरा मौका दिया गया अब NCB भी चाहती है कि कहीं किसी पर कोई दबाव न हो बिना दबाव के पूछताच हो और साफ साफ सवालों की जवाब भी आएं मगर आरियन खान तो इस पार NCB के नोटिस से ही घबरा गया जी हाँ मन्नत से सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है उसके मताबिक NCB का समन मिलने के बाद से ही आरियन खान डिस्टरब हो गया गुमसम रहने लगा और साथ नवंबर यानि कि संडे का दिन आया तो अचानक आरियन खान की हालत खराब हो गई सूत्रों के मताबिक आरियन अपने पिता शारुक से कहने लगा कि उसे NCB आफिस नहीं जाना है वो वहाँ नहीं जाएगा और शारुक भी आरियन को समझाते रहे कि कानून के मताबिक काम करो तुम्हें कुछ नहीं होगा मगर आरियन का डर पिता के समझाने के बाद भी कम नहीं हुआ यहां तक कि शारुक खान ने खुद आरियन से पेशकश कर दी कि वो भी आरियन के साथ NCB आफिस जाएंगे पूछ ताज के दौरान वहीं बैठे रहेंगे और इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है मगर आरियन खान यहां भी नहीं माने आरियन की हालत ठीक नहीं हो रही थी और खबर है कि जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता गया आरियन खान की हालत बिगरती गई और दोपैर के बाद आरियन ने खुद को बेडरूम में बंद कर दिया अंदर से दर्वाजे को लॉक कर दिया जी हां सूतरों के हवाले से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आरियन खान दोर खोलने के लिए तयार नहीं हुए और एंसी बी आफिस नहीं जाने की जिद करने लगी अब शारुक को पता था कि एंसी बी का समन आया है तो जाना तो पड़ेगा और सवालों के जवाब भी देने ही होंगे लेकिन आरियन मानने को तयार नहीं था सूत्रों के मताबक आरियन खूब रोया शारुक से कहता रहा कि वो नहीं जाएगा लेकिन शारुक भी लगातार आरियन को कहते रहे क्योंने एंसी बी आफिस जाना चाहिए अब सूत्रों के ही मताबिक शारुक खान के मैनेजर पूजा ददलानी ने यहाँ पर मोर्जे को संभाला और पूजा ने सीधे NCB आफिस में मैसेज भिजवाया कि आरियन की तबेट ठीक नहीं है, आरियन को पीवर है और इसलिए आरियन खान आज पेशी में नहीं आ पाएगा, पूज ताज के लिए नहीं आ पाएगा और NCB को आगे किसी दिन रिपोर्ट करेगा